हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी मटर पनीर की रेसिपी। यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी, इसमें डालूँगी थोड़ा सा तेल। तेल गरम हो चुका है, तेल में डालेंगे प्याज। प्याज को सौटे करेंगे इसमें। प्याज के साथ डालेंगे हरी मिर्च, तीन हरी मिर्च ले ली। इसी के साथ डाल देंगे अदरक, लहसुन। लहसुन मैंने छिलके के साथ ही लिए हैं, आप चाहे तो छिलके भी डाल सकते हैं। प्याज हमारी सौटी हो चुकी है, प्याज को निकाल लेंगे एक प्लेट में। इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे थोड़ा सा तेल। तेल को गर्म होने देंगे। तेल में डालेंगे छोटी इलायची, थोड़ा सा सिया ज़ीरा, थोड़ा सा सफ़ेद ज़ीरा। डाल देंगे टमाटर, तीन मीडियम साइज़ के हमने ले लिए थे। इसके साथ में निकाल देंगे यहाँ पे काजू, दस से पंद्रह काजू ले लिए मैंने। एक बड़ी इलायची, एक दाल मिर्च का टुकड़ा। टमाटर को अच्छे से गला लेंगे, तो ढक के पका लेंगे दस मिनट। टमाटर तो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, गैस कर देंगे बंद और उनका एक प्योरे बना लेंगे। देखिए, यहाँ पर उसी कढ़ाई में तेल डालेंगे। इसी कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया है, तेल गर्म हो जाएगा, इसमें प्याज डालेंगे। एक मीडियम साइज़ की प्याज चॉप कर ली है। प्याज को तेल में भून लेंगे। प्याज गोल्डन फ्राई हो चुकी है। यहाँ पे मैंने जो प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट बनाया, इसको भी ऐड कर देंगे इसी में।
प्याज के साथ साथ इसमें मसाले ऐड करेंगे। धनिया पाउडर, दो चम्मच, भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर आधा चम्मच, इसी लाल मिर्च ले लेंगे, डेढ़ चम्मच, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, मिक्स कर देंगे मसालों को। इसके साथ नमक ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से। मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब इसके साथ मैंने जो टमाटर, गरम मसाले और काजू का प्योरे बनाया, इसको भी ऐड कर दूँगी साथ में। देखिए, इसको भून लेंगे खूब अच्छी तरह से। इसमें खूब अच्छी स्मेल आने लगे। मसालों की महक ख़त्म होने तक इसको भूनते रहेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें मैं ऐड करूँगी मटर। इसके साथ थोड़ा सा पनीर को मैं मैश करके डालूँगी। आप एक बार मेरे स्टाइल में मटर पनीर बनाकर देखिए, बहुत ही टेस्टी लगता है बनाने में, खाने में और बनाने में भी उतना ही इजी है। देखिए, इसको मिक्स कर देंगे। इसी के साथ साथ ऐड कर देंगे कसूरी मेथी, आधा चम्मच गरम मसाला। इसको ढक कर के दस मिनट पका लेंगे मटर गलने तक। देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें हम पनीर ऐड करेंगे। मटर और पनीर को थोड़ी देर पकाएँगे मटर गलने तक। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में मटर पनीर बनकर तैयार होगा। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। इसको दस मिनट ढक देंगे।
मटर गल चुके हैं। देखिए, मटर पनीर बनकर रेडी हो चुका है। इसमें डालेंगे हरा धनिया खूब सारा। इसे डिश आउट करते हैं। मटर पनीर बनकर रेडी है हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल में। आपको मेरी ये वाली वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस करें। और आप मेरे स्टाइल में बनाकर देखें, आपको बहुत ही पसंद आएगा। आपके घर में मेहमान आए, आप कभी भी बना सकते हैं। Thank you.